Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। अगर आप एक विकलांग व्यक्ति हैं तो साथियों आपके लिए आज हम एक सरकारी योजना लेकर आए हैं और इस योजना के माध्यम से आप हर महीने तीन हज़ार रुपये, चार हज़ार सौ रुपये और पच्चीस सौ रुपये तक ले सकते हैं। लेकिन इसके लिए कुछ पात्रता होनी चाहिए, कुछ दस्तावेज़ आपके पास होने चाहिए। तो कौन सी सरकारी योजना है और इसमें क्या पात्रता आपके पास होनी चाहिए और क्या दस्तावेज़ आपके पास होने चाहिए, सब कुछ जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देंगे। तो अगर आप एक दिव्यांग व्यक्ति हैं, विकलांग व्यक्ति हैं तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और जानिएगा कि कौन सी सरकारी योजना है और क्या-क्या पात्रता इसमें आपकी होनी चाहिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। केंद्र और राज्य सरकारों ने देश के नागरिकों के ध्यान में रखते हुए कई योजनाओं का शुभारंभ किया है, बच्चों के लिए, महिलाओं के लिए, आर्थिक रूप से कमज़ोर व्यक्तियों के लिए, बेरोजगारों के लिए, किसानों के लिए कई योजनाएं चलाई हुई हैं। ऐसी ही केंद्र और राज्य सरकार ने मिलकर विकलांगों के लिए भी योजना की शुरुआत की है। तो सबसे पहले आप इसमें डॉक्यूमेंट जान लीजिए कि क्या आपके डॉक्यूमेंट इसमें लगेंगे, जिसमें आपका आधार कार्ड, आपका विकलांगता का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, स्थायी निवास प्रमाण पत्र, बैंक खाते का विवरण, पासपोर्ट साइज की आपके पास फ़ोटो होनी चाहिए, आपका आय प्रमाण पत्र, जन्म प्रमाण पत्र, ये डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए अगर आप इस योजना में आवेदन करना चाहते हैं। सबसे पहले आपका बीपीएल कार्ड अगर आपके पास है या फिर आपका राशन कार्ड है तो आप वह भी लगा सकते हैं। अच्छा, इसकी अब पात्रता आप जान लीजिए। आवेदक जिस राज्य में आवेदन कर रहा है वहाँ वो का वह स्थायी निवासी होना चाहिए। उम्मीदवार का गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करना ज़रूरी है। आवेदनकर्ता की उम्र जो है वह 18 वर्ष से लेकर उनसठ वर्ष के बीच में होनी चाहिए और कम से कम 40% तक की विकलांगता होनी चाहिए। आवेदक पहले से अन्य किसी योजना का लाभ नहीं ले रहा हो तो ये इसमें डॉक्यूमेंट आपके लगेंगे और ये पात्रता आपके पास होनी चाहिए। दोस्तों, इस योजना का नाम है viklang pension. viklang pension yojana की शुरुआत केंद्र सरकार के द्वारा की गई, लेकिन इसमें राज्य सरकारों के द्वारा भी सहायता राशि दी जाती है। केंद्र सरकार के द्वारा हर महीने दो सौ रुपये दिए जाते हैं और बाकी राज्य सरकार के द्वारा दिए जाते हैं। यानी कि इसमें जो राज्य सरकार और केंद्र सरकार मिलकर के आपको पेंशन देती है।
और इसमें दो सौ रुपये केंद्र सरकार का अंशदान होता है, जबकि जो राज्य सरकारें हैं वह अपने यहाँ के हिसाब से आपको पेंशन देती हैं। राज्य सरकारें न्यूनतम चार सौ रुपये प्रति माह और अधिकतम पाँच सौ रुपये प्रति माह देती हैं। राज्यों के अनुसार यह राशि अलग अलग हो सकती है, यानी कि राज्य के हिसाब से यह जो राशि है वह जैसे अलग अलग राज्य अपने बजट के हिसाब से पेंशन देता है। जैसे उत्तर प्रदेश में एक हज़ार रुपये महीना की पेंशन विकलांगों को दी जाती है, वहीं हरियाणा राज्य सरकार तीन हज़ार रुपये महीना की पेंशन देती है और आपकी दिल्ली सरकार पच्चीस सौ रुपये की पेंशन देती है और तेलंगाना राज्य सरकार चार हज़ार सौ रुपये विकलांगों को हर महीना देती है। तो साथियों, यही थी योजना कि पेंशन योजना जो हम आपको बताया इस वीडियो में कि आप इस योजना में आवेदन ऑनलाइन कर सकते हैं और इस योजना का आप लाभ ले सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा।